शिवसेना की शिवसेना से जंग, उद्धव गुट के राजन विचारे के खिलाफ शिंदे सेना उतारेगी प्रत्याशी। एक तरफ नवी मुंबई तो दूसरी तरफ मीरा भाईंदर। ठाणे लोकसभा क्षेत्र का दायरा बहुत बड़ा है। सेंट्रल वेस्टर्न हार्बर और ट्रांस हार्बर रेल लाइन से भी जुड़ा है। तीन मनपाओं को अपने में समेटने वाली इस लोकसभा सीट से फिलहाल राजन विचारे उद्धव गुट सांसद हैं। महाविकास अघाड़ी ने उन्हें एक बार फिर से मौका दिया है। उनका मुकाबला महायुति से है। हालांकि अब तक महायुति का उम्मीदवार ही तय नहीं हो सकता। वैसे ये सीट शिंदे शिवसेना को मिलना तय है, लेकिन संकट सही उम्मीदवार का है। शिंदे शिवसेना की तरफ से रविंद्र फाटक, प्रताप सरनाइक और नरेश म्हस्के के नामों की है। हालांकि सरनाइक लोकसभा लड़ने के इच्छुक नहीं है। ऐसे में उचित दमदार जिताऊ उम्मीदवार न मिलने से शिंदे शिवसेना में बेचैनी है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का विधानसभा क्षेत्र होने की वजह से ये उनकी प्रतिष्ठा की भी सीट है। शिवसेना में दो फाड़ होने के बाद ये पहला चुनाव है जब यहाँ शिवसेना बनाम शिवसेना की लड़ाई देखने को मिलेगी। साल 2009 से 2014 इन पांच सालों को छोड़ दें तो ये क्षेत्र पिछले 22 साल से शिवसेना तत्कालीन का गढ़ रहा है। हिंदी भाषी पर प्रांतीय वोटर्स हैं। गेम चेंजर इस क्षेत्र में सबसे ज्यादा उत्तर भारतीय हैं। इसके बाद सिंधी, मारवाड़ी, सिख, राजस्थानी, गुजराती, जैन और पंजाबी हैं। ठाणे के राबोडी, महागिरी, हजूरी, मीरा रोड के नया नगर और भाईंदर में बड़ी संख्या में मुस्लिम मतदाता हैं। मुस्लिम मतदाताओं में अधिकतर हिंदी भाषी ही हैं। इसके अलावा करीब दो लाख अन्य परप्रांतीय मतदाता हैं। इसमें दक्षिण भारत के राज्यों सहित असम, ओडिशा, हिमाचल प्रदेश आदि राज्यों के लोग भी हैं। मीरा भाईंदर में गुजराती, मारवाड़ी की बड़ी संख्या है। ठाणे शहर के वागले स्टेट, इंदिरा नगर, हजूरी, रूपदेवी पाड़ा, घोड़बंदर रोड के अलावा मनोरमा नगर, नवी मुंबई के नेरुल, सीबीडी, ऐरोली और दीघा में भी उत्तर भारतीय खूब रहते हैं। ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि यहाँ जीत का गणित पर प्रांतीय हिंदी भाषी मतदाता ही तय करेंगे किस पार्टी की विधानसभा सीटें ज्यादा। ठाणे विधानसभा सीटें से बीजेपी के संजय केलकर, कोपरी पांच पाखाड़ी से मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, ओवला माजीवाड़ा से शिंदे शिवसेना के प्रताप सरनाइक, ऐरोली से बीजेपी के गणेश नाइक, बेलापुर से बीजेपी की मंदाताई म्हात्रे और मीरा भाईंदर से निर्दलीय गीता जैन विधायक हैं। जैन का समर्थन बीजेपी को है। लोकसभा क्षेत्र में विधायकों की संख्या देखते हुए बीजेपी का पलड़ा भारी है। क्षेत्र में पानी और परिवार की दिक्कत, यहाँ पेयजल की समस्या काफी पुरानी है। पानी के अलावा परिवहन, यातायात जाम, फेरी वालों की समस्या प्रमुख है। ठाणे में पुरानी जर्जर इमारतें अधिक हैं। क्लस्टर परियोजना को लागू किया गया है। नवी मुंबई में पुनर्विकास और पुनर्वसन बड़ी समस्या है। क्लस्टर का काम जारी है, लेकिन देखना होगा कि वह कितनी सफल होगी। घोड़बंदर रोड पर आए दिन ट्रैफिक जाम होता है। आने वाले दिनों में मेट्रो ठाणे, नवी मुंबई और मीरा भाईंदर की ट्रैफिक समस्या को कम कर सकती है।